नई रेसिपीज जानने के लिए इस बेल आइकन को प्रेस करें। सब्सक्राइब करें Shudh Desi Kitchen.
नमस्कार दोस्तों, सत्तू का गट्टे का सब्जी कैसे बनते हैं वो आपको दिखाया जा रहा है। ढाई सौ ग्राम सत्तू लेंगे, हाफ टी स्पून नमक डालेंगे और थोड़ा सा red chilli powder half teaspoon, one teaspoon के बराबर ऑयल डाल दीजिए इसके अंदर। वाटर डालेंगे, पानी को मिक्स कर लीजिए इसे। ज़्यादा नरम नहीं होना चाहिए, इसलिए थोड़ा हाथ से गूंदने के बाद आप जैसे आपको लगे कि पानी की ज़रूरत है तभी डाल सकते हैं। तो देखिए इतना कटगर होना चाहिए ताकि आपको इसको मुठरे के टाइप बना सके और इसको बॉईल करना है इसको। तो इस टाइप वाली छन्नी लेंगे, इसमें हल्का सा आप ऑयल साइड से ऐसे कर दीजिए ताकि पानी से वो चिपके नहीं। देखिए गर्म आधा लीटर पानी डाल दीजिए। पानी डालने के बाद इसको छन्नी में इस तरह से आप डाल के इसके भाप से दस मिनट छोड़ देंगे। तो जब तक सत्तू का गट्ठा बन रहा है तब तक आप इसका कढ़ी बना लीजिए। सौ ग्राम दही लेके आएंगे, इसमें हल्का सा बेसन दस ग्राम के ऊपर अच्छे से घोट के फिर इसके अंदर पानी मिक्स कर दीजिए। देखिए अच्छे से मिक्स हो गया और इसको तड़का लगा देते हैं। वन टीस्पून घी, तेल में भी लगा सकते हैं आप तड़का, घी में भी लगा सकते हैं। घी का फ्लेवर आएगा आपका कढ़ी में, इसलिए घी में लगाना चाहिए। और राई डालेंगे half teaspoon, half teaspoon से कम जीरा डालेंगे, करी पत्ता, अदरक चॉप किया हुआ लंबा लंबा उसको बारीक बारीक काट देंगे। दो तीन हरी मिर्च लंबा काट देंगे इसको। ऑनियन चॉप्स किया हुआ, हल्दी half teaspoon, red chilli powder half teaspoon. इसके अंदर जो कढ़ी बना के घोल रखे थे इसका ये डाल दीजिए।
तो इसको मिक्स करते रहेंगे थोड़ा थोड़ा देर पे, नहीं तो हट जाएगा। अब जब तक कढ़ी बॉईल हो रहा है इसको देख लेंगे। दस मिनट के ऊपर हो चुका है ये। तो देखिए हाथ लगा के आप देख सकते हैं इसको थोड़ा कसर है, तो इसको दो तीन मिनट और रख दीजिए। कि हल्का बॉईल होने लगा है तो इसमें आप नमक वन टीस्पून और थोड़ा डाल देंगे, क्योंकि हमने गट्टे के लिए यूज़ किया है उसमें नमक, तो इसमें थोड़ा कम नमक डालेंगे। चार पाँच मिनट तो पकने दीजिए बेसन को, ताकि बेसन डाला है पकना चाहिए। बेसन हो चुका है तो इसको ठंडे होने के लिए इसको निकाल लेंगे और फिर इसको गोल गोल काट लेंगे। कढ़ी को बंद कर दीजिए और इसको एक एक पीस इसको डाल दीजिए। फिर इसके ऊपर से धनिया पत्ता चॉप्स करके थोड़ा काट के इसमें डाल दीजिए और मिक्स कर लीजिए। सत्तू का गट्टे का सब्जी जो है बनके Shudh Desi Kitchen पे रेडी है। तो देखिए Shudh Desi Kitchen, subscribe, like, comment करना मत भूलिए और शेयर करिए वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा व्यूवर्स देख सकें।